नमस्कार, education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं पांच राज्यों के Opinion poll के बारे में। आपको बताएंगे कि उत्तर प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर में किसकी सरकार बनेगी। तो ऐसे में अगर आप भी जानना चाहते हैं कि अगला मुख्यमंत्री इन पांचों ही राज्यों में कौन बनने वाला है, तो ऐसे में आप इस वीडियो को अंत तक ध्यान से पूरा जरूर देखते रहिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है किस राज्य में किस पार्टी की सरकार बनेगी और कौन मुख्यमंत्री बनेगा, और क्या योगी आदित्यनाथ एक बार फिर से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनेंगे या फिर नहीं, कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिएगा। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से ये महा सर्वे, महा Opinion poll हमारे सामने आ रहा है। सबसे पहले बात करते हैं उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश में फिलहाल भाजपा की सरकार है और योगी आदित्यनाथ पद पर है। ऐसे में योगी आदित्यनाथ की पकड़ पहले ही मजबूत है, तो बाकी पार्टियों को काफी मेहनत करनी होगी योगी आदित्यनाथ की जगह लेने के लिए। लेकिन 2022 के विधानसभा चुनाव में ऐसा होता हुआ नजर नहीं आ रहा है और एक बार फिर से भाजपा बहुमत के आंकड़े से भी बहुत ज्यादा सीटें लाकर एक बार फिर से चुनाव जीतने जा रही है। दरअसल आपको बता दें, एक सर्वे हमारे सामने आया है, इसके अनुसार भाजपा बयालीस फीसदी वोट पाएगी, वहीं समाजवादी पार्टी को 30% वोट मिलेंगे, बसपा को 16% और कांग्रेस को 5% और अन्य को 7% वोट मिलने वाले हैं। यानी कि उत्तर प्रदेश में फिर कांग्रेस का सुपड़ा साफ होने वाला है। अगर हम बात करें कि किस पार्टी को कितनी सीटें मिलेगी, तो आपको बता दें उत्तर प्रदेश में कुल 403 सीटें हैं। बहुमत के आंकड़े की बात करें तो वो होता है 202 सीटें, यानी कि अगर कोई भी पार्टी 202 सीटें लाती है तो उसकी सरकार राज्य में बिल्कुल बन जाएगी। लेकिन भाजपा तो इस बार के चुनाव में भी फतेह हासिल करती हुई नजर आ रही है। दरअसल आपको बता दें, भारतीय जनता पार्टी इस बार के चुनाव में दो सौ उनसाठ से लेकर दो सौ सड़सठ सीटें ला सकती है। वही समाजवादी पार्टी की बात करें, यानी कि अखिलेश यादव की पार्टी की, तो अखिलेश यादव की पार्टी को भी 109 से 117 सीटें मिल सकती है, यानी कि काफी टक्कर देने की कोशिश की जा रही है एसपी द्वारा बीजेपी को। बीएसपी की बात करें तो बीएसपी का यहां पर सुपड़ा साफ होता हुआ नजर आ रहा है। दरअसल बहुजन समाजवादी पार्टी को महज 12 से 16 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है और कांग्रेस के खाते में महज 3 से 7 सीटें जाती हुई नजर आ रही है और अन्य को 6 से 10 सीटें मिल सकती है। इस प्रकार से हमने उत्तर प्रदेश के Opinion poll की बात की है। अगले राज्य की ओर रुख करते हैं, पंजाब की बात करते हैं। पंजाब में फिलहाल कांग्रेस की सरकार है, लेकिन कांग्रेस में इस साल काफी विवाद लग रहे हैं। अंदरूनी कलह की वजह से इस बार जो बाकी पार्टियां हैं वो बिल्कुल फायदा उठाने वाली है। अगर हम पंजाब की बात करें तो यहाँ पर भी सी वोटर की ओर से सर्वे किया गया है और इस सर्वे के अनुसार आम आदमी पार्टी को इक्यावन से सत्तावन सीटें हासिल हो सकती है, यानी कि आम आदमी पार्टी यहां पर अपना दबदबा दिखाने वाली है। वहीं सत्तारूढ़ पार्टी कांग्रेस को 38 से 46 सीटें मिलेगी। और अगर हम बात करें शिरोमणि अकाली दल की यानी कि एसएडी की, तो यहाँ इन्हें 16 से 24 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें पंजाब विधानसभा चुनाव के अंदर आम आदमी पार्टी को 35% वोट मिल सकते हैं, वहीं कांग्रेस को 29% और शिरोमणि अकाली दल को 22% वोट मिलने वाले हैं। वहीं भाजपा को 7% और अन्य को भी 7% वोट मिलने वाले हैं। यानी कि पंजाब में अभी तक भाजपा अपना दबदबा नहीं दिखा पाई है। 2022 में भी इसी प्रकार से चलने वाला है, जहां लेकिन एक अंतर जो हमें देखने को मिला है वो है आम आदमी पार्टी का। दिल्ली की आम आदमी पार्टी अब पहुंच चुकी है पंजाब तक और पंजाब में भी उनका दबदबा साफ देखने को मिलने वाला है। ऐसे में अगर आम आदमी पार्टी की सरकार बनती है तो आपको कैसा लगेगा ये कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएगा। फिलहाल अगर बात करें पंजाब की तो पंजाब के हालात ये होने वाले हैं इस सर्वे के अनुसार कि किसी भी पार्टी को बहुमत नहीं मिलने वाला है। लेकिन अगर हम बात करें उत्तराखंड की तो उत्तराखंड की बात भी कर लेते हैं कि उत्तराखंड में किसकी सरकार बनने वाली है। तो दरअसल उत्तराखंड के अंदर कुल 70 विधानसभा सीटें हैं और इन 70 सीटों में से 44 से 48 सीटों पर भाजपा जीत सकती है, यानी कि बहुमत के आंकड़े से काफी आगे है। भाजपा को 43% वोट मिल सकते हैं, वही कांग्रेस को 23% और आम आदमी पार्टी जिनका यहां पर दबदबा बिल्कुल देखने को नहीं मिलने वाला है, आम आदमी पार्टी को उत्तराखंड के अंदर महज छह फीसदी वोट मिलने वाले हैं, वह अन्य को चार फीसदी वोट मिल सकते हैं। अगर हम बात करें कि यहाँ पर कांग्रेस को कितनी सीटें मिलेगी, तो कांग्रेस को यहाँ पर कुल 19 से 23 सीटें मिल सकती है। वहीं आम आदमी पार्टी को 0 से 4 सीटें मिल सकती है और अन्य को 0 से 2 सीटें मिल सकती है। इस प्रकार से हमारे सामने नतीजे जो आ सकते हैं वो हमने आपको बताया Opinion poll के अनुसार। आपको बता दें उत्तराखंड में भी अब तक दो बार मुख्यमंत्री बदल दिए जा चुके हैं और पंजाब में भी कांग्रेस के अंदर कुछ चल रहा है और इसी वजह से लगातार बगावती सुर अपनाए जा रहे हैं कांग्रेस के कुछ दिग्गज नेताओं द्वारा। हालांकि भाजपा से कोई बागी नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी आपको बता दें कुछ ना कुछ अंदरूनी कला है, इसकी वजह से लगातार मुख्यमंत्री बनाए जा रहे हैं, हटाए जा रहे हैं। अगर हम बात करें अगले राज्य की, जिसमें हम बात करेंगे गोवा की, तो गोवा में फिलहाल बीजेपी की सरकार है। और अगर हम बात कर ले कि गोवा में किसको कितनी सीटें मिलेगी, तो आपको बता दें बीजेपी को 24 सीटें मिल सकती है। वहीं अगर हम बात करें आम आदमी पार्टी की, तो यहाँ पर इन्हें 6 सीटें, अन्य को 5 सीटें और कांग्रेस को भी 5 सीटें मिल सकती है। इस सर्वे के अनुसार तो यही लग रहा है कि गोवा के अंदर एक बार फिर से बीजेपी की सरकार आने वाली है, ऐसा हमारे सामने आ रहा है। इस प्रकार से हमने आपको बताया अब तक कुल 4 राज्यों का Opinion poll. मणिपुर की बात करते हैं। मणिपुर में भी एक बार फिर से भाजपा की सरकार आने वाली है। मणिपुर के कुल 40% वोट भाजपा की ओर जा सकते हैं, वही 35% वोट यहाँ पर टक्कर देखने को मिल रही है वोट परसेंट में, तो 35% वोट जो है वो कांग्रेस के पक्ष में जाते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं अगर हम बात करें नागा पीपुल्स फ्रंट की, तो इन्हें 6% और 17% वोट अन्य पार्टियों को जाते हुए नजर आ रहे हैं, इसमें निर्दलीय भी शामिल है। मणिपुर में कुल 60 सीटें, इन 60 सीटों में से भाजपा के खाते में 32 से 36 सीटें जा सकती है, वहीं कांग्रेस के खाते में 18 से 26 सीटें जा सकती है। वहीं नागा पीपुल्स फ्रंट यानी कि एमपीएफ के खाते में 2 से 6 सीटें जा सकती है। अगर हम बात करें अन्य की, तो अन्य को 0 से 4 सीटें मिल सकती है। इस प्रकार से मणिपुर की बात भी कर ली है। ओवरऑल हमने 5 राज्यों की बात की है। 5 राज्यों में से 4 राज्यों में जो है एक बार फिर से यहाँ पर भाजपा की सरकार बन सकती है और एक राज्य पंजाब के अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार बन सकती है, यानी कि पांचों ही राज्यों से कांग्रेस का बिल्कुल सुपड़ा साफ होने वाला है। हमने आपको बताया इन्हीं 5 राज्यों के Opinion poll के बारे में। हम इसी चुनाव के बारे में खबरें लेकर आते रहेंगे, जहां आपके मुद्दे उठाएंगे और पार्टियों के मैनिफेस्टो की सच्चाई आपके सामने लेकर आएंगे। नेता आते हैं हमारे सामने सफेद कपड़ों में, और हमारे सामने सफ़ेद ही झूठ बोल के चले जाते हैं। हालांकि अब हम झूठ को पहचान नहीं पाते हैं, लेकिन होते जरूर सफ़ेद झूठ है, ये सबको पता है, क्योंकि जो जो वह घोषणाएं करते हैं वे चुनाव जीतने के बाद भूल जाते हैं और अपना ही फायदा करने में लगे रहते हैं। मैनिफेस्टो हमारे सामने आएंगे, वो हम आपको बताएंगे ताकि आप बिल्कुल एक सही पार्टी को वोट दे सकें। वोट किसको देते हैं ये आपका अधिकार है। ऐसे में आपको वोट तो देना ही है, लेकिन उससे पहले हम आपके लिए इन्हीं पार्टियों की सच्चाई आपके सामने पेश समय-समय पर करते रहेंगे। चुनाव आने वाले हैं, नेता आपके घरों तक आएंगे, आपसे वोट मांगेंगे, आपसे बड़े-बड़े वादे करेंगे, बोले ये करवा देंगे, ये करवा देंगे। चुनाव के बाद आप जाओगे उनके पास और बोलोगे सर ये करवा दो, वो आपकी बात भी नहीं सुनेंगे, जैसा कि हर बार होता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। हमने आपको बताया opinion poll के बारे में, लोगों की इस बार क्या है मंशा, इस बार लोग किसे जिताएंगे, हमने आपको बताया इस opinion poll में। वीडियो अगर आपको आया है पसंद तो अभी करिएगा लाइक, और साथ ही ऐसे ही वीडियोस अगर आप आगे भी देखना चाहते हैं तो education India चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी अन्य जानकारी के साथ, तब तक के लिए बने रहिए education India के साथ। धन्यवाद।